शिवरात्री दात्योहार बारत विच बड़े ही धूमदामनार मनाया जान्द है हर साल शिवजी दे लखा मंदीर है के भारतीच कश्मीर दी तरफ देखिये ते अमर नाथ दा मंदीर अर्थात अमर आत्माओं दा जड़ा स्वामी है नाथ है मालिक है वो जैन विच देख देया ते माहा कालेश्वर मंदीर क्योंकि कालों दा भी काल माहा कालेश्वर शिवजी नुकंदे ने वो काल ते इक नु लेके जन्द है लेकिन काला दा काल ओते सारी स्रिष्टी दी आत्माओं नु वापिस मुक्ति दाम बिच लेकर जन्द है राम इश्रम राम दा भी इश्वर शिवजी दिखाया गिया क्रिशन जी दा भी इश्वर बड़ा शिवजी नु दिखाया गिया है तो शिव रात्री मनाना अर्थात भोले नाच दा दिन मनाना नौलिजफुल होंदे हुए भी ओ बोला ना थे जानदा सब कुछ है नौलिजफुल है अंतर या मिये लेकिन एक एक संकल्पदा हिसाब भी वो कर सकदा है करदा नहीं है ते सच्चे दिल ते साहव राजी बोले नाथ नू रजाले भी मनाले भी ओधी आज्याकारी सपूत बच्चे बन करके रही गंदे गाते तो आए तुमी हो माता पिता तुमी हो तुमी हो बंदु सखा तुमी हो पितु मात सहायक स्वामी सखा तुम ही इकनात हमारे हो बच्चपन से ही अनू असी मात पिता कहकर याद कर दे आई हैं कि हून की करना है ओदेना अपना सबंद जोडना है वो भोला ना थे लेकिन नौलिजफूल है देन दू कोई कसर नी छोड़दा है ओपर वाला देनदा है ते चपड फाड़ के देनदा है दूजीवा गल शिव और शंकर वीच अंतर है असी जाद मंदीर वीच देख देहा तो शंकर जीते अगे शिवलिंग दी पिंडी रखी गई है अना शंकर जी भी शिव जी दा द्यां कर रहे है तो शिव जी वड़्डे ने पीता है रचैईता है कल्यानकारी है और शंकर जी आकारी सुक्षों बतनवासी देवता है विनाशकारी देवता है और ना दिति जी आंक खुली और भी नाश हो गया पुत्र हैं वो शिवजी दे हर साल शिवरात्री मनन देने ना कि शंकर रात्री तो शंकर जी भी शिवजी दा ध्यान कर रेने राम जी भी शिवजी दा ध्यान कर रे खृष्चन जी भी शिवजी दा ध्यान कर रे गोपेश्वरीच देवियानू रच्चन वाला शिवजी है शिवरात्री और नवरात्रे पूरे साल वीच ऐदो ही तिवहार होंदेने जिनादे पीछे रात्री शब्द यूज किता जा रहे अर्थाथ अंदकार जब चारों तरफ अंदकार ही अंदकार होंदे विकारां दा अंदकार बुराईयां दा अंदकार काम, करोध, लोब, मोह, एंकार, इर्शा, द्वेश, ग्रिना, नफरत, आलस से अल्वेला पन जेडे रावन दे दस शीष दिखा दितेने हैते मनुष्य दे मन वीच ऐपांच विकार जिनादाव गुलाम बन गया है ये शिवरात्री मनाना अर्थाथ पांच विकारानू जिवन वीच खतम करना पवित्र आत्मा बनना, पुझ्य आत्मा बनने दा पुर्शार्थ करना अर्थाथ लक्ष्मी नारायन बनने दा पुर्शार्थ करना इजी गल वरत भी रख देने शिव भगत पूजन भी करनगे, मथा भी टेकनगे, हाथ भी जोडनगे अकदे फूल भी चड़ानगे जागरन भी कर देने, बेल पत्र भी चड़ानदेने की अर्थ है नदा, क्या शिव जी एकरनल खुशो जानदेने अगर हर साल कर रहे हैं सी, ते ओ खुश क्यों नहीं हो रहे साड़े उपर क्यों दुखा जानदे साड़े उपर यसी दो हों दे कि कोई गल्ती असी कर रहे है जोती बिंदु, निडाकार, कल्यानकारी, शिव परमातमा, जिता जादगार, जोति लिंगम, पूजा जा रहा है ते बिंदु रूप है ओ, क्योंकि जो छोटी सी आत्मा ब्रकुटी वीच बैठी है, ओ भी ते बिंदु है तो ओ दा पिता भी तो बिंदु है, जी में पिता, उमें बच्चा तो एह ते वहार बिंदु बनकर बिंदु दा ध्यान करने दा ते वहार है कोई साकार रूप दा ये ते वहार नहीं एगा एह बिंदु बनकर बिंदु पिता परमातमा शिव जी दा ध्यान करना पापानू काटना, इसी लिए उनू पाप का टेश्वर पघवान केंदेने, ओ अजनम है, अभोगता है, अपरिवर्तनी है, माना जनम मरन, दुख सुख, पाप पुन्नेते चकर विच नहीं आंदा, ओ सिर्फ मनुष्य आत्मा यांदिये, ना की परमात्मा, अभोगता है, ओ भोगये पदार्थानों नहीं भोगता, अपरिवर्तनी हैगा, ना बच्चा बंदा, ना जवान, ना बुड़ा, ओ जोती बिंदु हैगा, आत्माउदा पिता, परम पिता, परम शिक्षक, परम सत्गुरु कल्यानकारी, शिव पिता, जिन्नों असी प्यार्नों शिव बाबा खेंदेले, शिब बाबा कल्यानकारी सर्व आत्माउदा पिता सर्वोच हस्ती है संसार्दी उँचा तेरा नाम उँचा तेरा धाम उँचा तेरे काम उँचे ते उँचा तू भगवंत कोई ना जाने तेरा अंत ते ओधी महीमा अपनम पारे शास्त्र भरे हुएने ओधी महीमा नर ते सच्ची शिब रात्री मन आंधी हुन जरूरत है सिर्व रस्मा करंधी जरूरत नहीं ते केडा अकदा फुल चडाने आपने मन बीच जड़ा जहर बर्या है न, कदी एदे प्रती, कभी एदे प्रती, कोई करोध आ गया, जोश आ गया, एंकार आ गया, मो ममता आ गई, नफरत आ गई, इशा आ गई, एनू खतम करना है, एज शिवजी नू अरपन करना है, एनू कहने ने सच्ची शिवडात्री मनाना, ते बेल पत्र जो तिन पत्यानों मिलाके, एक बेल पत्र कुद्रत ने बनाया है, शिवजी प्रकर्ती पती है, और अनू समर्पन करना है, कि तिन वो ब्रह्मा, विष्णु, शंकर्दे रचहीता, त्रीदेव, रचहीता, त्रीकाल, दर्शी, त्रीलोकी, नाथ, शिवजी हैं गया ति कुद्रत ने भी देखो, तीन पत्यां वाला बेल पत्र बना दिता है, ति पानी को न केडा चड़ा अने दुद मे लाकरके, पवित्र दादा, मन वचन करम दे, पवित्र रवागे, शुद अन खामागे, सात्विक भोजन खामागे, पगवाननू बोग लगा के सानू सब कुछ दे रहे है, पहले ओनू तो स्विकार कराओ, यह अगर बत्ती धूबत्ती केड़ी जलानी है, परमात्मा केंदेने अपने जीवन नो परमात्मा दे उपर स्वाहा करो, दिव्य गुण अर्थात, वैल्यूस नो दारन करके, प्रेम, शांती, दया, करुना, स सानू बुती, प्रोब कार, तो खुश्बुदार वातावरन अपने अंदर दावी बनाके रखो, अपने कारदावी, ते फिर समाज दावी, जित्थे सीरंदेया, ते वृति नाल वायू मंडग अच्छा बनाए, शुद बनाए, और नो केंदेने अगर बत्ती बनना, खु रहना, फिर अंदर जागरन, तो केड़ जागरन करने, सोई हुई आत्मा नू जगाना है, अवियर्नेस, अपने विच जागरती लानी है, कि मैं केड कोन हूँ, मैं कहां से आया हूँ, मुझे कहां जाना है, मेरे पिता परमातमा कोन है, हो मेरे की लग देने, जिनानू मैं म मात पिता सक्खा बंदु स्वामी कहकर याद करता आया। ते ए जागरिती अपने विचलांदी जरूर थे। बाकी एक दिन शिवरात्री मनाई। ते बाकी 364 दिन की गीता। ओई जीवन कभी गुसा किता, कभी नफरत किती, कभी एहंकार विचा गए, कभी आलसी बन गए, ड शिवजी खुश हो, जानगे कि नहीं होंगे। इसलिए कलह-कलेश जीवनेचे खतम नहीं होंगे। पगवान नू की चाहिए। पगवान केंदेने आपनेनू आत्मा समझो, मेरा त्यान करो, मैं परमधाम विच निवास करदा हूं। केंदेने ना पार ब्रम परमेश्वर तू सब्दा स्वामी समझा गया सची शिवरात्री मना नी। ठीक है।